हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे soybean mein tana makkhi की रोकथाम यानी stem fly soybean की फसल पर काफ़ी नुकसान पहुंचाती है। soybean mein tana makkhi से नुकसान, पहचान, रोकथाम और साथ ही stem fly की लाइफ साइकिल कैसी होती है, कितने दिन में पूरी कर लेती है और साथ ही stem fly का प्रकोप हमारी सोयाबीन की फसल पर किस स्टेज में होता है, बेस्ट कॉम्बिनेशन, बेस्ट साल्ट के बारे में हम बात करने वाले हैं और बीज उपचार से क्या यह नियंत्रित हो सकती है या फिर नहीं। सोयाबीन की फसल पर tana makkhi प्रकोप से कितना नुकसान हो सकता है और सबसे बेस्ट दवाइयों के बारे में भी हम बात करने वाले हैं। तो कृपया यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को अवश्य लाइक करें। चलिए शुरू करते हैं। tana makkhi दोस्तों, जी हाँ, हम इसे कहते हैं stem fly. इसकी पहचान कुछ इस प्रकार tana makkhi दिखती है। यह घरेलू मक्खी से थोड़ा सा छोटी होती है, चमकदार होती है और इसका प्रकोप है लगभग 5 जुलाई के बाद से प्रकोप एकाएक बढ़ जाता है। ध्यान रखिए दोस्तों, गर्डल बीटल यानी रिंग कटर और सफ़ेद मक्खी से यह एकदम भिन्न होती है, तो इसकी पहचान करने में आपको बिल्कुल भी गलती नहीं करनी है। इसका इलाज भी अलग है और नुकसान भी अलग है। इसकी लाइफ साइकिल के बारे में हम समझ लेते हैं। तो सबसे पहले ये है stem fly यानी tana makkhi. tana makkhi देती है अंडे, अंडे से बनते हैं लार्वा, लार्वा ही हमारी फसल को तने में प्रवेश करके पहुंचाते हैं नुकसान, यानी खोखला कर देते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं और फिर लार्वा चला जाता प्यूपा स्टेज यानी कोष अवस्था में। तो यही लाइफ साइकिल चलती रहती है, यानी tana makkhi, tana makkhi से अंडे, अंडे से लार्वा, प्यूपा, फिर tana makkhi, यह लाइफ साइकिल चलती रहती है। यदि मौसम थोड़ा सा और अनुकूल रहता है तो यह अपनी लाइफ साइकिल बहुत ही कम समय में भी पूरी कर लेती है। tana makkhi की जो सुंडी है यानी लार्वा तने को छेद करके प्रवेश करती है और उसको काटती है और तने के अंदर जो जाइलम और फ्लोएम है इन दोनों मार्गों को यह प्रभावित करती है। तने के मेन पार्ट को खाती है और यह पौधे में ऊपर सूखने की समस्या, कम पैदावार और तने में खोखलापन के साथ साथ कई समस्याएं, कई बीमारियों को यह आमंत्रित करती है। और stem fly के प्रकोप के कारण हमारी पैदावार लगभग 30% तक कम हो जाती है। सबसे पहले यह जो tana makkhi है, stem fly है, यह पत्तियों के पास या फिर तने के आसपास अंडे देती है, लेकिन कब? बुआई से 10 से 15 दिन बाद यह अंडे देना शुरू कर देती है और 8 से लेकर के 22 दिनों तक यह मक्खी अनेक पौधों में भ्रमण करती रहती है, घूमती रहती है और अंडे देने के बाद यह 2 से 4 दिनों के भीतर अंडों से लार्वा बन जाती है यानी सुंडी बन जाती है, जो कि सोयाबीन के तने के अंदर छेद करके प्रवेश करती है और 6 दिन से लेकर के 12 दिनों के बीच में यह काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाती रहती है। इससे भी ज़्यादा समय यह नुकसान पहुंचा सकती है। फिर यह जो लार्वा सुंडी है बड़ी हो जाती है और अपने कोष अवस्था में चली जाती है, यानी तना मक्खी जो स्टेम फ्लाई की जो लार्वा है दोस्तों, यही पौधे के अंदर तने के मेन पार्ट्स को खा करके खोखला कर देती है और पैदावार को एकदम घटा देती है। लेकिन जब जो सुंडी है, जो लार्वा है, जब कोष स्टेज में चला जाता है तो एकदम शांत रहता है, साइलेंट स्टेज में रहता है, ना तो कोई नुकसान पहुंचाता है, लेकिन नुकसान तब तक तो यह पहुंचा चुका होता है। ध्यान रखिए दोस्तों, जो स्टेम फ्लाई है इसकी जो कोष स्टेज है इसमें ना तो कोई नुकसान भी करती है और ना तो कोई दवाई इसमें काम करती। जो कोष स्टेज होती है यह मिट्टी के अंदर चली जाती है और फिर अगले सीजन में या फिर उसी तरीके से लाइफ साइकिल अपनी पूरी करती रहती है। यानी एक बार तो आपको एक काम करना चाहिए, तीन साल में एक बार गहरी जुताई आपको अवश्य करानी चाहिए। तो यह जो मक्खी है, मक्खी से अंडे, अंडे से लार्वा और लार्वा से कोष। और ध्यान रखिए, सोयाबीन की फसल पर एक मादा मक्खी एक बार में पचहत्तर से भी ज़्यादा अंडे देती है। इसका मेन अटैक है बुआई से 10 दिन के बाद शुरू हो जाता है और 10 दिन से लेकर के 60 दिन के बीच में सबसे ज़्यादा प्रकोप देखने के लिए मिलता है। इसका पहला अटैक यानी सोयाबीन की फसल पर तना मक्खी का पहला अटैक 12 से 15 दिन के आसपास होता है, दूसरा अटैक 25 दिन के आसपास और तीसरा जो अटैक है वो 55 दिन के आसपास होता है। यदि मौसम में ठंडक काफ़ी अच्छी रहती है और बरसात थोड़ा होती, बरसात के बाद मौसम में जो हल्की सी नमी रहती ना, उस समय इसका प्रकोप और ज़्यादा बढ़ जाता है। और जो भी सोयाबीन के किसान हैं उनको काफ़ी अच्छे से पता है कि सोयाबीन की फसल पर जो तना मक्खी है ये कितना नुकसान पहुंचा सकती है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, तना मक्खी यानी स्टेम जो फ्लाई है यह रिंग कटर से बिल्कुल भिन्न है। रिंग कटर की जो लार्वा होती है वो काफ़ी बड़ी साइज़ की होती है। यदि हम कंट्रोल की बात करें दोस्तों, तो देखिए जो मक्खी है इसको कंट्रोल किया भी जा सकता है और नहीं भी किया जा सकता है, लेकिन प्रारंभिक स्टेज पर आप सही साल्ट का स्प्रे करेंगे तो कंट्रोल हो जाएगा। यदि आप स्प्रे कर रहे हैं और यदि मक्खी उड़कर दूसरी जगह चली गई तो फिर कंट्रोल आसानी से नहीं हो पाएगी। तो जैसी प्रारंभिक यदि अटैक होता है और यदि आप सिस्टमिक दवाई स्प्रे भी कर देंगे दोस्तों, तो एक बात आप लिख कर रख लीजिए दोस्तों, यह आसानी से कंट्रोल हो जाएगी। अंडों को भी कंट्रोल किया जा सकता है, लेकिन जो लार्वा है, लार्वा को यदि आप समय रहते आप स्प्रे करेंगे, और ध्यान रखिए यह जो स्टेम फ्लाई की लार्वा है इसमें कॉन्टैक्ट दवाई काम नहीं करती, इसमें सिस्टमिक दवाई ही काम करेगी। और प्यूपा स्टेज में तो यह बंद रहती, काम ही नहीं करने वाली है। तो मक्खी, अंडे और लार्वा की स्टेज में आप स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए प्रारंभिक चरण पर जब इसका अटैक होता उसी समय यदि सही साल्ट का स्प्रे कर देंगे तो रिजल्ट अच्छा मिलेगा। तो बात कर लेते हैं कंट्रोल के बारे में, रोकथाम के बारे में। तो सबसे पहले तो आपको नज़रअंदाज नहीं करना है, पीला ट्रैप आपको ज़रूर लगाना, एक एकड़ में पंद्रह बीस पीस लगा दीजिए ताकि अट्रैक्ट हो करके यह ट्रैप पर आसानी से स्टिकी ट्रैप पर चिपक सके।
गहरी जुताई कराइए, तीन साल में एक बार तो यह काम जरूर करें। और यह 100% बात सही दोस्तों कि अमावस्या की रात को यह जो स्टेम फ्लाई है ना, यह अंडे देती है, यह बिल्कुल 100% सही बात है। यदि दोस्तों आप स्प्रे कर रहे हैं या फिर तना मक्खी का जो प्रकोप है ना, यह अंडे अमावस्या की रात में देती है, अमावस्या के दूसरे दिन आप स्प्रे कर देंगे तो अंडे भी आसानी से कंट्रोल नष्ट हो जाएंगे। तो ध्यान रखिए, अमावस्या के समय आप स्प्रे कर सकते हैं और बाकी दिनों में भी आप स्प्रे कर सकते हैं। जिन इलाकों में रोग व बीमारी और कीटों का प्रकोप अधिक रहता है, वहां पर सोयाबीन की फसल पर बुआई से बिजाई से 8 से 12 दिनों के आसपास में ही इसका प्रकोप शुरू हो जाता है। तो 8 से 10 दिनों में स्प्रे कौन करता है, बहुत ही कम किसान करते हैं। तो इसलिए कहा जाता है कि बीज उपचार करिए। बीज उपचार करने से 0 दिन से लेकर के बुआई से लेकर के 40-45 दिन में लगने वाली बीमारी, लगने वाले फंगस से प्रोटेक्शन देखने के लिए मिलता है और प्रकोप कम होता है। तो इसलिए बीज उपचार आपको हमेशा, जैसे यूपीएल की रेनो से आप साल्ट टेक्निकल देख रहे हैं, यूपीएल की इलेक्ट्रॉन्स हैं, बायर कंपनी की गाउचोस हैं या, या फिर सिंजेंटा कंपनी की वाइब्रेंस इंट्रीगल जो दवा आती है, इनमें से कोई एक से आपको बीज उपचार जरूर करना चाहिए। इससे हमको बहुत अच्छा फ़ायदा होता है। स्टेम फ्लाई शुरुआती अटैक होने नहीं देती यह दवाइयाँ। और रही बात स्प्रे की, तो सस्ते में और महंगे में, यदि सस्ते में मतलब क्या, सस्ते में मतलब थोड़ा सा आपको कवरेज कम मिलेगी और महंगे में थोड़ा सा टिकाऊ रिजल्ट देखने के लिए मिलेंगे लंबे समय तक। यदि हम सस्ते और सस्ते में भी भरपूर रिजल्ट की बात करें तो यह जो इकतारा आती थाइमोथोक्सोम, सिंजेंटा कंपनी की इकतारा 10 ग्राम की दर से स्प्रे कर सकते हैं 15 लीटर पानी में। प्रोफेक्सोपर 25 एम एल, बायर कंपनी की अलांटो 15 एम एल या फिर यूपीएल कंपनी की लांसर गोल्ड 40 ग्राम, इनमें से कोई एक 15 लीटर पानी में घोल करके स्प्रे कर देना। थोड़ा से बेस्ट और थोड़ा सा मध्यम रेंज की हम बात कर लें जो कि अच्छे साल्ट हैं, जैसे बायर कंपनी की सोलेमन में जो इमीडा और बीटा साइफ्लुथ्रिन का कॉम्बिनेशन मिल जाता है 15 एम एल, या फिर सिजेंटा कंपनी की अलीका, यह जो आप साल्ट देख रहे हैं, इन दोनों में से कोई एक है दवाई का स्प्रे कर सकते हैं 15 लीटर की दर से। एक साल्ट और आता है बायर कंपनी की फेनोस्क्विक में, यह जो साल्ट है फ्लुवेंडियामाइड और डेल्टा मेथ्रिन का जो कॉम्बिनेशन है, आप 10 से 12 एम एल पंद्रह लीटर पानी में घोल करके स्प्रे कर सकते हैं। कोई एक दवाई का स्प्रे करें जब भी हल्का फुल्का प्रकोप होता है, यानी 15 दिन के आसपास स्प्रे कर दीजिए। और आप चाहें तो तना मक्खी के अलग से स्प्रे ना लेकर के आप पहले स्प्रे के साथ भी आप इन दवाइयों को मिला करके स्प्रे कर सकते हैं। और यह जो हमने साल्ट के नाम बताए हैं दोस्तों, यह न केवल आपकी तना मक्खी को कंट्रोल करेंगी बल्कि आपकी फसल पर छोटी मोटी हरी छोटी बड़ी इल्लियों को भी कंट्रोल करेंगी। एफिड्स, जैसिड, थ्रिप्स माइट्स, वाइट फ्लाई को भी यह आसानी से कंट्रोल कर लेंगी, यानी बेस्ट साल्ट हैं तो आसानी से आप इनको कंट्रोल कर सकते हैं। ध्यान रखिए, जो पहला अटैक होता है वो 12 दिन 15 दिन के आसपास प्रकोप होना शुरू हो जाता है, तो उसी समय यदि आप सही दवाई का स्प्रे कर देंगे तो यह आसानी से कंट्रोल हो जाएगी और होने वाला 30-40% जो नुकसान है उससे भी आपको राहत मिल जाएगी। तो स्टार्टिंग पर पहले शुरुआती चरणों पर ही इसको कंट्रोल करना सबसे बेस्ट चॉइस मानी जाती है। तो इस प्रकार आप स्टेम फ्लाई यानी तना मक्खी को सोयाबीन की फसल पर कंट्रोल कर सकते हैं और आसानी से आप रिजल्ट निकाल सकते हैं। यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और सोयाबीन से जुड़ी और भी ज़्यादा जानकारी पाना चाहते हैं तो हमारी सोयाबीन की प्लेलिस्ट को आप वॉच कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।